हेलो दोस्तों दोस्तों इने शिल्केर में आपका बहुत बहुत स्वगत हैं दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे पेट साफ करने के लिए कुछ घरेलू उपाई के बारे में फ्रेंड्स खाने पीने की खराब आदोते जंग और प्रोसेस फूड का उधिक सेवन शाथिक गुतिहीं जीवन सेदी के चलते इन पेट समंधी समस्या बहुत आम हो गये हैं जिसके कारण हम में से ज्यादा तोत लोगों को शुभा पेट साफ करने में प्रेशानी होती है पे बार बार टॉइलेट जाने आप पेट साफ करने के लिए उधिक जोर लगाने से आपके गुदा को नुक्षान पहुचाता है वही कारण है कि कबसे जूज रहे बहुत से लोगों को पेट साफ करने के दोरान मुलक के शाथ खुन आने की समस्या देखने को मिलती है लेकिन अगार ये समन्नो उल्टा शिधा भोजन करने कुछ ज्यादा मशले दर खाने पेट में गयाश आधी के कारुण है तो कुछ घरेलू उपाई की मदद से आप सुभा आसानी से पेट साफ कर शकते हैं फ्रेंट्स इस वीडियो में हम आपको सुभा मौल टैग में आशानी और अच्छी तरह पेट साफ करने के लिए पांच घरेलू उपाई के बारे में बता रहे हैं तो फ्रेंट्स चलिए जानते हैं पेट साफ करने के लिए पांच घरेलू उपाई के बारे में नमर वान गरम पानी पीए फ्रेंट्स अगर आप शुभा उठने के बाद एक ग्लस गरम पानी पीते हैं तो इसे ना सरीफ आपको आसान इसे मौलता करने में शहायता मिलेगी बलकि शहत को कई अन्नों लाब भी मिलेंगे ये पाचोन में शुधार करता है और ग्यास कब्ज क को दूर करता है आप चाहे तो गरम पानी में शहाद मिला कर भी पीशकते हैं इसे शहत को अद्भूत फाइदा मिलेंगे नमबर टू जीरा का पानी पीए फ्रेंस अगर आप शुभा खाली पे 200 ml पानी में एक चम्मुच जीरा का बेच डाल कर उससे आधा होने तक उबाल और चान कर पी ले तो इससे कब से राहात मिलते हैं और मॉल टैग में आशानी होती है इस मॉल टैग को सख्त करने में भी मदद करता है और सुभा पेट साफ करने में मदद मिलती है नमबर त्री हारबल टी पीए फ्रेंस सुभा खाली पेट पुदिना अद्राग ग्रीन ट की चाय का शेवन करते हैं तो इससे आपको पेट साफ करने में बहुत मदद मिलेगी आप चाहे अपनी चाय में दो से तीन समोगरिक भी डाल सकते हैं शहाद और नमू का रस मिला कर पीने शे जबर दस्त फाइदा मिलते हैं नमबर फॉर अजमाइन का पानी पीए फ्रेंस दो से धाई सो एमिल पानी में आधा चमोच अजमाइन का बीच डाल कर अच्छी थरा उबा ले उससे छान ले और शहद अगूर मिला कर शेवन करें इससे कब्ज दूर होगी और पेट साफ करने में मदद मिलेगी नमबर फाइब सेब का सिरिका पिए फ्रेंस शुभा उठ पिचने के बाद गुनगुने पाने में दो चम्मुच सेब का सिरिका मिला कर इसका सेबुन करें एक कब्ज की समुष्य के लिए बहुत ही प्रभावी नुच्छा है एक पेट में गयास और अपच्छ की समुष्य को दूर करने और पाचन को मुझबूत बनाने में भी अध मिलती गी दोस्तों फिलाल इस वीडियो में इतना ही वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताए वीडियो अच्छी लगए दिए को लाइक आर दोस्तों के साथ और सुओं फेस्बुक पर सेर जरूर करें ऐससे ही लाइफ स्थाइल सस्त और सुन्तर स्थुड़ी वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकोन जुरूर प्रिस्क्राइब तक हर वीडियो का जंब आपको मिलते रहें वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्नवाद आपका दिन शुभर है